हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक नई वीडियो में। तो चलिए physical education का सफ़र शुरू करते हैं। और आज का जो टॉपिक है हमारा, physical education kya hai, क्या होती है physical education, आइए देखते हैं। सो दोस्तों, physical education दो टर्म से मिलकर बना है, एक है physical, दूसरा है एजुकेशन। और दोस्तों जो physical वो रिलेट करती है बॉडी से, और बॉडी में आ जाता है स्पीड, इंडोरेंस, स्टेमिना, फ्लेक्सिबिलिटी। और इसी तरह जो एजुकेशन है वो रिलेट करती है माइंड से, वो रिलेट करती है माइंड से, और माइंड में आ जाता है हमारे इमोशंस, हमारी सैडनेस, हैप्पीनेस, फीलिंग्स जितनी भी होती है, इंटेलिजेंसी, आईक्यू लेवल, वो रिलेट करता है माइंड से। physical education के अलावा बाकी जितने भी सब्जेक्ट हैं वो डायरेक्ट रिलेट करते हैं एजुकेशन से, एजुकेशन यानी कि माइंड से। वो जब भी हम कोई भी सब्जेक्ट को पढ़ते हैं तो हम उसे याद करते हैं, पढ़ते हैं, वो प्रोसेसिंग किससे चलती है, माइंड से। लेकिन physical education एक ऐसा सब्जेक्ट है जो हम माइंड से तो डायरेक्ट रिलेट करते ही है, हमारी बॉडी को भी डेवलप करता है। जब भी हम ग्राउंड में जाके खेलते हैं उससे हमारी जो बॉडी है वो अच्छी तरह से डेवलप होती है। क्योंकि वैसे भी किसी ने कहा है कि अगर आपका शरीर तंदुरुस्त है तभी आपका माइंड बहुत तंदुरुस्त रह सकता है। अच्छी बॉडी में अच्छा माइंड की संभावना होती है, इसलिए physical education बहुत ही इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट हो जाता है। तो एक एग्जांपल से और देख लेते हैं। मान लीजिए किसी बच्चे का पेपर है, बट वो बहुत इंटेलिजेंट है, लेकिन पेपर के दिन अगर वो बीमार हो जाए या उसके चोट लग जाए तो दोस्तों वो पेपर नहीं दे पाएगा। उसकी इंटेलिजेंसी उस दिन किसी काम की नहीं रहती अगर उसका शरीर, बॉडी अगर तंदुरुस्त नहीं है। इसलिए आपकी बॉडी, शरीर आपका फिट होना, डेवलप होना अच्छी तरह से बहुत ज़रूरी है। physical education में जहाँ पर बॉडी की पूरी डेवलपमेंट होती है, उसके साथ साथ माइंड भी प्रॉपर डेवलप होता है, और इसलिए physical education का meaning जो निकलता है वो होता है ऑल राउंड डेवलपमेंट। अब देखते हैं physical education का Aim kya hai. दोस्तों पहले हमें ये समझना पड़ेगा Aim होता क्या है। Aim क्या होता है? Aim किसी मंजिल पे पहुंचने का जो आखिरी निशाना होता है उसे कहते हैं Aim. आइए इसे एग्जांपल से समझते हैं। मान लीजिए किसी बच्ची ने टीचर बनना है। अगर किसी बच्चे ने टीचर बनना है तो उसे एक एजुकेशन प्रोसेस के आ, से गुजरना पड़ेगा, उसे पढ़ना पड़ेगा, और होली होली धीरे धीरे कितने साल के बाद वो अपना लक्ष्य को अचीव कर पाएगा और एक प्रोफेसर या एक टीचर बन पाएगा। इसलिए जो आखिरी जो पड़ाव होता है, जो आखिरी मंजिल पे आखिरी निशाना होता है, उसे कहते हैं Aim. और physical education का जो Aim है वो होता होता है कि किसी भी पर्सन का physical और माइंडली उसे प्रिपेयर करना, किसी भी हालातों के लिए उसे डालना, उसे किसी भी हालातों से लड़ने के लिए उसे तैयार करना।